नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ दी जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में भी कुछ अपडेट्स हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और कुछ अन्य भर्तियों की। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। यहाँ पर लिखा हुआ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC से वेटिंग लिस्ट जारी करने की मांग। विद्यार्थियों की यह मांग है कि संघ लोक सेवा आयोग की तरह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भी पीसीएस की वेटिंग लिस्ट जारी करे। विद्यार्थियों से लगातार एप्लीकेशन दिया, अनुरोध किया, विनय किया। उसके बाद में अब विद्यार्थी जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और राज्यपाल को भी पत्र लिख रहे हैं और कह रहे हैं कि पीसीएस की जो वेटिंग लिस्ट है वो जारी किया जाए। इससे ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों का कल्याण होगा और लोक सेवा आयोग का जो भर्तियों का बोझ है वो भी कम होगा। अधिकारियों का कहना है कि इसमें बहुत तकनीकी समस्या है। समस्या ये है कि जैसे मान लीजिए एसडीएम की पोस्ट खाली हुई या डिप्टी एसपी में जिसका नाम आया उसने ज्वाइन नहीं किया, तो जिसका नाम सबसे नीचे है, जो वेटिंग लिस्ट में जिसका नाम आएगा वो सबसे नीचे वाली पोस्ट के व्यक्ति से भी उसके नंबर कम होंगे और सबसे कम नंबर वाला व्यक्ति सीधे एसडीएम या डिप्टी एसपी बन जाएगा। या दूसरी चीज़, जो व्यक्ति ट्रेनिंग कर चुके हैं अन्य पोस्टों में, यानी कि एआरटीओ या नायब तहसीलदार छः महीने एक साल की ट्रेनिंग कर चुके हैं, उसके बाद में उनको डिप्टी एसपी की ट्रेनिंग करवाई जाए या एसडीएम की ट्रेनिंग करवाई जाए या इस तरीके से ऊपर भेजा जाएगा, तो उसमें भी समस्या है। हालाँकि यह केवल पैंतरीबाजी है, क्योंकि सरकार ने और हाई कोर्ट का भी एक आर्डर था कि जो भर्तियाँ सिंगल पद की हैं, जिन भर्तियों में केवल एक ही पोस्ट होती है, जिस जैसे आरओ, एआरओ या अभी दो तीन साल पहले एक रेवेन्यू इंस्पेक्टर की आरआई की भर्ती हुई थी, या इस तरीके की जो भी भर्तियाँ होती हैं उसमें वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, उसमें कोई तकनीकी समस्या नहीं है। लेकिन आयोग, जितने भी उत्तर प्रदेश में आयोग हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, ये आयोग हमेशा आनाकानी करते हैं और वेटिंग लिस्ट जारी नहीं करते हैं। अच्छा, आप लोग ही बताइए, जो वीडियो का मामला है, वीडियो में तो कोर्ट भी कह चुकी है कि वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, लेकिन वेटिंग लिस्ट ये लोग जारी नहीं कर रहे हैं। उसमें किस तरीके की तकनीकी समस्या है? और इसी के संबंध में आज के समाचार पत्र में भी ये सूचना आई हुई है, लिखा तेज होगी पीसीएस की वेटिंग लिस्ट की मांग। प्रतियोगी छात्र संघ लोक सेवा आयोग की तर्ज पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से पीसीएस की वेटिंग लिस्ट जारी करने की मांग कर रहे हैं। यह मांग UPPSC अध्यक्ष तक पहुँची है, लेकिन अभी कोई निर्णय नहीं हुआ है। अभ्यर्थियों ने राज्यपाल व मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर लोक सेवा आयोग में पीसीएस की वेटिंग लिस्ट जारी करने की सुविधा की देने की मांग उठाई है। संघ लोक सेवा आयोग पीसीएस परीक्षा के परिणाम के साथ वेटिंग लिस्ट जारी करता है। इससे चयनित अगर पदभार ग्रहण नहीं करते तो वेटिंग लिस्ट में जो व्यक्ति सबसे ऊपर होता है उसे बुलाया जाता है। जबकि UPPSC में, में वेटिंग लिस्ट बनती तो है, लेकिन उसे जारी करने की व्यवस्था नहीं है। या परीक्षा परिणाम जारी करके नियुक्ति के लिए शासन को ब्यौरा भेजा जाता है। अगर तय संख्या से कम चयनित आते हैं और पद खाली रह जाता है तो शासन पुनः UPPSC से उसकी मांग करता है।
तो विद्यार्थी अब इसके लिए बड़ा आंदोलन और अलग-अलग तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि लोक सेवा आयोग आखिरकार उनकी एक और मांग मान ले और वेटिंग लिस्ट जारी करे। इसके बाद में एक और सूचना है, बहुत सारे विद्यार्थियों का जो पॉलिटेक्निक का रिजल्ट है वो रोक दिया गया है और उसका कारण ये है कि उन्होंने अपनी उत्तर पुस्तिका में या तो रोल नंबर गलत लिखे थे या तो पैसा जमा किया था। बहुत सारा पैसा इनकी उत्तर पुस्तिकाओं से मिला है। लिखा है उत्तर पुस्तिकाएं जांचते समय निकले सात लाख। पॉलिटेक्निक की उत्तर पुस्तिकाएं जांचने वाले परीक्षकों की इस बार वारे न्यारे हो गए हैं। सही उत्तर का तो पता नहीं, लेकिन उत्तर पुस्तिकाओं में रुपए खूब मिले और वो भी पूरे सात लाख। लिखा परिषद ने भी पैसे का बखूबी से इस्तेमाल किया और मूल्यांकन केंद्रों का खर्च इस पैसे से निपटाया। तो अब ऐसे छात्रों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, ऐसे छात्रों के परिणाम रोक दिए गए हैं और इनको अब बर्खास्त किया जाएगा। यहाँ पर लिखा पॉलिटेक्निक परीक्षाओं के ज़्यादातर परिणाम आ चुके हैं, लेकिन अभी 3810 छात्र अपने परिणामों का इंतजार कर रहे हैं। दरअसल इनमें से वे छात्र शामिल हैं जिन्होंने उत्तर पुस्तिकाओं में गलत रोल नंबर या कोई अनियमितता की थी। इसके बाद में बात कर लेते हैं एक भर्ती की। हमेशा बड़ी भर्तियों की बात होती है, छोटी भर्तियों की बात बहुत कम होती है। तो लिखा हुआ है आज के समाचार पत्रों में कि रोडवेज में होगी चालकों की भर्ती। वास्तव में ये जो रोडवेज बस ड्राइवर की भर्ती है ये अलग-अलग जिलों से निकल रही है और अपने जिले के स्थानीय समाचार पत्रों में आप लोग देखते रहें। फिलहाल ये जो भर्ती है ये प्रयागराज की है। इसमें लिखा है रोडवेज प्रशासन ने सिविल लाइंस डिपो में चालकों की कमी दूर करने के लिए संविदा चालकों की भर्ती का फैसला किया है। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन फॉर्म शनिवार से सिविल लाइंस डिपो के कार्यालय में कार्य दिवस में सुबह 10 बजे से शाम, ये नहीं लिखा केवल ये, शाम बजे ही लिखा है, के बीच हासिल की जा सकते हैं। चालकों की भर्ती के लिए नियमित तौर पर हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को ड्राइविंग टेस्ट लिया जाएगा। भर्ती में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों को कक्षा आठवीं या दसवीं पास होना अनिवार्य है। दसवीं पास को वरीयता दी जाएगी। Regional manager T K S Bisen के अनुसार अभ्यर्थी के पास भारी वाहन चलाने का दो साल का पुराना डीएल होना जरूरी है और अभ्यर्थियों की जो लंबाई है वो न्यूनतम पाँच फीट तीन इंच होनी चाहिए। आयु सीमा देख लीजिए, साढ़े तेईस या तेईस वर्ष पाँच माह से लेकर के अंठावन वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अभ्यर्थियों के लिए आवेदन शुल्क पच्चीस रुपये और अनारक्षित वर्ग के लिए सौ रुपये निर्धारित किया गया है। तो ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।